सारे जने मिलके एक बार जोर का धक्का लगाओ, ऐसा धक्का लगाओ कि पंजाब के भी रिकॉर्ड टूट जाएं, दिल्ली के भी रिकॉर्ड टूट जाएं। दिल्ली में एक पैसा नहीं देना पड़ता, बिना पैसे के काम होता है। पंजाब में एक पैसा नहीं दे-, देना पड़ता, बिना रिश्वत के काम होता है, क्योंकि दिल्ली और पंजाब में ईमानदार सरकार। पिछले पांच साल में मैंने बारह लाख बच्चों के लिए रोजगार का इंतजाम किया, बारह लाख। तीस हजार करोड़ का पैकेज दे के गए। सुना आप लोगों ने, टीवी में देखा होगा, अखबारों में सुना था आप लोगों ने। तीस हजार करोड़ का पैकेज दिया उन्होंने गुजरात को, तीस हजार करोड़ का। ठेकेदार बड़े खुश हो गए, मंत्रियों की भी चमक आ गई। मंत्री बोले ये तो ऐश हो गई, तीस हजार करोड़ और मिलेंगे लूटने के लिए। ठेकेदार बोले तीस हजार करोड़ और मिलेंगे लूटने के लिए। आपको क्या मिलेगा उस तीस हजार करोड़ में से? ठन ठन गोपाल। गुजरात में इस टाइम गजब हो रहा है कुछ। जहां भी जा रहे हैं, पूरे गुजरात में जा रहे हैं, जहां जा रहे हैं, एक ही शब्द गूंज रहा है, बदलाव बदलाव बदलाव, परिवर्तन चाहिए। किस किस को बदलाव चाहिए? हाथ खड़े करके बताइए। सबको बदलाव चाहिए। तो आज मैं आपके लिए खुशखबरी लेके आया हूं। केंद्र सरकार की एक खुफिया एजेंसी है आईबी, नाम सुना आप लोगों ने? केंद्र सरकार ने आईबी को भेजा गुजरात, पता करके आओ गुजरात में माहौल क्या है, कौन जीत रहा है। आईबी दस पंद्रह दिन घूमी गुजरात के कोने कोने में, उनके कई अफसर आए, घूमे जगह जगह, और आईबी ने रिपोर्ट दी है केंद्र सरकार को कि दिसंबर में गुजरात में आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है। ये मैं नहीं कह रहा, ये केंद्र सरकार की खुफिया एजेंसी आईबी कह रही है। लेकिन उस रिपोर्ट में एक और बात लिखी है, सरकार तो बन रही है आम आदमी पार्टी की, लेकिन किनारे पे बन रही है, मार्जिन पे बन रही है। नब्बे बानवे तिरानवे सीट आएगी, नब्बे बानवे तिरानवे सीट आएगी तो ये गिरा देंगे उल्टा सीधा काम करके। अपने को डेढ़ सौ पार करनी है, करनी है कि नहीं करनी है? तो सारे जने मिलके, अभी एक महीना बचा है, सारे जने मिलके एक बार जोर का धक्का लगाओ, ऐसा धक्का लगाओ कि पंजाब के भी रिकॉर्ड टूट जाएं, दिल्ली के भी रिकॉर्ड टूट जाएं। दिल्ली में जनता ने आम आदमी पार्टी को सत्तर में से सड़सठ सीट दी थी, BJP को सत्तर में से तीन सीट दी थी।
पंजाब में, पंजाब के लोगों ने 117 में से बानवे सीट दी थी आम आदमी पार्टी को, BJP को एक सीट दी थी। गुजरात में रिकॉर्ड तोड़ दो, एक सौ बयासी में से डेढ़ सौ पार कर दो इस बार। करोगे कि नहीं करोगे? तो दोस्तों, सरकार तो बनने जा रही है। हम जहां भी जा रहे हैं हमें खूब प्यार मिल रहा है, जनता खूब प्यार कर रही है। सरकार बनेगी, सबसे पहला काम, सबसे पहला काम करेंगे, भ्रष्टाचार खत्म करेंगे। इतना भ्रष्टाचार है, इतना भ्रष्टाचार है गुजरात के अंदर। सत्ताईस साल में इन लोगों ने गुजरात को लूटने में कोई कसर नहीं छोड़ी। कहते हैं गुजरात का बजट घाटे में चल रहा है, गुजरात सरकार घाटे में चल रही है। क्यों घाटे में चल रही है? दिल्ली सरकार तो फायदे में चल रही है, दिल्ली सरकार तो घाटे में नहीं चल रही, गुजरात सरकार क्यों घाटे में चल रही है? आप लोग इतना टैक्स देते हो, दूध पीते हो तो टैक्स लगता है, रोटी खाते हो तो टैक्स लगता है, मोबाइल फोन इस्तेमाल करते हो तो टैक्स लगता है, पेट्रोल भरवाते हो तो टैक्स लगता है, दाल खाते हो तो टैक्स लगता है, दही खाते हो तो टैक्स लगता है, छाछ पीते हो तो टैक्स लगता है, कुछ भी करते हो, पंखा चलाते हो तो टैक्स लगता है, जो मर्जी कर लो टैक्स ही टैक्स। इतना पैसा देते हो आप गुजरात सरकार को, अरबों खरबों रुपए देते हो, कहां गया सारा पैसा? लूट लिया इन लोगों ने। इतना पैसा खर्च करा। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, ढाई लाख करोड़ रुपए हर साल गुजरात सरकार खर्च करती है। आपके गांव में कोई सड़क बनी, कोई स्कूल बना, कोई अस्पताल बना, आपके लिए दवाई का इंतजाम, कहां गया सारा पैसा जब कुछ करा ही नहीं इन्होंने आपके लिए? खा गए सारा पैसा। मेरे को पता चला एक एमएलए है, चुनाव के पहले उसके पास चार एकड़ जमीन थी, पांच साल के बाद उसके पास एक हजार एकड़ जमीन हो गई। एक और एमएलए है, चुनाव के पहले दो हजार रुपए महीने कमाता था किसी की दुकान पे, आज बीस हजार करोड़ का मालिक है। सारा पैसा खा गए। सरकार बनेगी, एक एक पैसे का हिसाब लेंगे। जितना पैसा इन्होंने खाया है, इनके मुंह के अंदर हाथ डाल के सारा पैसा इनके पेट में से बाहर निकाल लेंगे। छोड़ेंगे नहीं किसी को। गुजरात का एक एक पैसे का हिसाब लेंगे, एक पैसा वापस लेंगे इन लोगों से। भ्रष्टाचार मुक्त शासन देंगे। हमारा कोई मंत्री चोरी नहीं करेगा, कोई मुख्यमंत्री चोरी नहीं करेगा, कोई एमएलए चोरी नहीं करेगा। और अगर कोई चोरी करेगा तो जेल जाएगा।
हमारा अपना भी कोई चोरी करेगा तो जेल जाएगा। अभी पंजाब में भगवंत मान साहब का एक मंत्री गड़बड़ कर रहा था, हेल्थ मिनिस्टर। इनको किसी ने बताया कि आपका हेल्थ मिनिस्टर गड़बड़ कर रहा है। अभी मीडिया को नहीं पता था, विपक्ष को भी नहीं पता था, ये चाहते तो दबा देते। इन्होंने जांच कराई, पता चला कि वो गड़बड़ कर रहा है। पता है इन्होंने क्या किया? अपने हेल्थ मिनिस्टर को पकड़ के जेल में डाल दिया। कोई करता है? ये तो बातें सतयुग में होती थी, आजकल तो कलयुग है। कोई मुख्यमंत्री अपने हेल्थ मिनिस्टर को पकड़ के जेल में डालता है? कोई नहीं डालता। ये आम आदमी पार्टी है, कट्टर ईमानदार पार्टी है, कट्टर ईमानदार सरकार है हमारी। मेरा भाई भी अगर भ्रष्टाचार करेगा उसको छोड़ेंगे नहीं, मेरा अपना भी कोई भ्रष्टाचार करेगा, मेरा बेटा भी भ्रष्टाचार करेगा, उसको छोड़ेंगे। तो गुजरात का एक एक पैसा, गुजरात सरकार का एक एक पैसा गुजरात के लोगों पे खर्च होगा, आपके विकास के ऊपर खर्च होगा। आप लोग सरकारी दफ्तर में जाते हो काम कराने के लिए, आपसे पैसे मांगते हैं। तहसीलदार के दफ्तर में जाते हो, पटवारी के दफ्तर में जाते हो, चाहे बिजली का कनेक्शन लेना हो, पानी का कनेक्शन लेना हो, जाति प्रमाण पत्र बनाना हो, राशन कार्ड बनाना हो, आधार, कुछ भी करा, पैसे देने पड़ते हैं कि नहीं देने पड़ते? पंद्रह दिसंबर को सरकार बनेगी, उसके बाद एक भी काम कराने के लिए पैसा नहीं देना पड़ेगा। पंद्रह दिसंबर के बाद सारे काम आपके फ्री में होंगे। हम ऐसी व्यवस्था कर देंगे, आपको सरकारी दफ्तर जाने की जरूरत नहीं है। दिल्ली में कर दी हमने। आप फोन करना, काम बताना, सरकारी दफ्तर से एक अफसर, ऑफिसर आपके घर आके आपका काम करके जाएगा, आपको दफ्तर जाने की जरूरत नहीं है। दिल्ली में एक पैसा नहीं देना पड़ता, बिना पैसे के काम होता है। पंजाब में एक पैसा नहीं दे-, देना पड़ता, बिना रिश्वत के काम होता है, क्योंकि दिल्ली और पंजाब में ईमानदार सरकार है। करप्शन खत्म होगा, खूब पैसा बचेगा, इतना पैसा बचेगा, इतना पैसा बचेगा आपके ऊपर खर्च करने के लिए। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से जब से हम गुजरात आ रहे हैं, इतना प्यार मिला है आप लोगों का, इतना प्यार मिला है। लोग कहते हैं केजरीवाल जी हम आपको अपना भाई मानते हैं आपका। कुछ लोग बुजुर्ग कहते हैं आपको बेटा मानते हैं। इतना प्यार मुझे कहीं नहीं मिला। आप लोगों से पूछना चाहता हूं, कितने लोग मुझे भाई मानते हैं, अपने परिवार का हिस्सा मानते हैं? जरा हाथ खड़ा करके बताएं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, इतना प्यार दिया आप लोगों ने। एक ही विश्वास दिलाता हूं, सरकार बनने के बाद आपका भाई बनके, आपके परिवार का हिस्सा बनके, आपके परिवार की जिन परिवार की जिम्मेदारी संभालूंगा मैं। आपके परिवार को कोई तकलीफ नहीं होने दूंगा।
सबसे पहले आपको महंगाई से छुटकारा दिलाऊंगा। मेरे को पता है आपके परिवार में सबसे ज्यादा मुश्किल इस टाइम महंगाई से हो रही है कि नहीं हो रही मुश्किल? बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है। सबसे पहले महंगाई से छुटकारा दिलाऊंगा। एक मार्च के बाद आपको अपना बिजली का बिल भरने की जरूरत नहीं है। आपका बिजली का बिल आपका भाई KEJARIWAL भरेगा। सारे आपके बिजली के बिल मैं भरूंगा। दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है और बिजली का बिल जीरो आता है। पंजाब में 24 घंटे बिजली आती है, बिजली का बिल जीरो आता है। अब गुजरात में भी 1 मार्च के बाद से 24 घंटे बिजली आएगी और बिजली का बिल जीरो आएगा। बिजली का बिल जीरो आएगा। किसी का 2000 रुपए, किसी का 3000 रुपए। सब लोग अपना कागज पेन निकाल लो, कागज पेन नहीं है तो फोन निकाल लो। मैं बताऊंगा कि आम आदमी पार्टी की सरकार आने से हर महीने कितना फायदा होगा। तो मोटे-मोटे तौर पे 3000 रुपए महीना तो बिजली का बिल बचेगा। बचेगा कि नहीं बचेगा? 2000, 3000, 3000 मान लो, 3000 रुपए तो बिजली का बिल भर-, बचेगा। फिर आपके परिवार में जितने स्कूल जाने वाले बच्चे हैं, पढ़ाई करने वाले बच्चे हैं, अभी आप एक एक बच्चे पे कम से कम 3000 रुपए महीना खर्च करते हो पढ़ाई कराने के लिए स्कूल में, करते हो कि नहीं करते? 3000 कम से कम खर्च हो जाता है। 3 बच्चे हो तो 10,000 रुपए महीना लगभग खर्च हो जाता है। अब आपके बच्चों की फीस की चिंता करने की जरूरत नहीं है, KEJARIWAL आपके बच्चों की फीस भरेगा। आपके लिए स्कूल बनवाएंगे, दिल्ली में खूब शानदार स्कूल बनवाए हैं हमने। पूरे गुजरात के अंदर मैंने प्लानिंग करी है, गांव-गांव के अंदर स्कूल बनाएंगे, शानदार स्कूल बनाएंगे। अमीरों के बच्चे भी पढ़ेंगे, गरीबों के बच्चे भी पढ़ेंगे। दिल्ली के अंदर एक ही डेस्क पे जज का बेटा, आईएएस अफसर का बेटा और रिक्शे वाले का बेटा एक साथ बैठ के पढ़ते हैं। अब दिल्ली में मजदूरों के बच्चे डॉक्टर बन रहे हैं, रिक्शे वाला का बच्चा इंजीनियर बन रहा है, वकील बन रहे हैं, गरीबों के बच्चों का बड़े शानदार उनके, सोचो जब डॉक्टर बनेगा एक रिक्शे वाले का बच्चा, उसकी महीने की कमाई होगी 3 लाख रुपए। वो अपने माँ-बाप की गरीबी दूर करेगा। आपके घर में जितने बच्चे हैं उनको शानदार शिक्षा दूंगा, उनको पे-, उनकी फीस की, उनकी कॉपी किताब की, ड्रेस की चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपका भाई, आपका बेटा KEJARIWAL सारा इंतजाम करेगा आपके बच्चों की शिक्षा का। तो 10,000 रुपए इसके बच गए, 3,000 रुपए बिजली के बच गए।
आपके घर में कोई बीमार होगा, चिंता मत करना, भगवान ना करे बीमार हो, कोई ना बीमार हो, सब लोग स्वस्थ रहें, लेकिन अगर आपके घर में कोई बीमार होगा उसके इलाज का सारा खर्चा मैं दूंगा। उसका इलाज, उसकी दवाई, उसका टेस्ट, उसका एडमिशन, उसका ऑपरेशन। दिल्ली के अंदर हमने सबका इलाज मुफ्त कर दिया। दो करोड़ लोग, चाहे अमीर हो चाहे गरीब हो, चाहे इस जात का हो चाहे उस जात का हो, चाहे बच्चा हो चाहे आम औरत हो चाहे आदमी, सबका इलाज मुफ्त कर दिया। शानदार बड़े बड़े हॉस्पिटल बनाए हैं, शानदार मोहल्ला क्लिनिक बनाए हैं। गुजरात में मैंने पूरा प्लान बनाया है, हर गांव में मोहल्ला क्लिनिक बनाएंगे, बीस हजार मोहल्ला क्लिनिक बनाएंगे, नए नए अस्पताल खोलेंगे। याद करके देखो जब कोरोना हुआ था गुजरात के अंदर, कितना तड़पे थे आप लोग, कितना फोन किया था भाजपा वालों को, किसी ने आपका फोन नहीं उठाया, किसी ने आपका फोन नहीं उठाया। अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, आपका भाई आ गया है, आपका बेटा आ गया है, मैं आपके, आपका इलाज कराऊंगा। भगवान ना करे आपके घर कोई बीमार हो, लेकिन अगर कोई बीमार होगा उसका पूरा इलाज का खर्चा सरकार देगी, आपका भाई देगा, kejariwal देगा, आपका बेटा देगा। महीने में पाँच सात हजार रुपए तो खर्च हो ही जाते हैं बीमारी में, दवाइयों में, सारी दवाइयाँ मुफ्त होंगी, तो पाँच हजार रुपये इसके बच गए, तीन हजार रुपये बिजली, दस हजार रुपये शिक्षा, पाँच हजार रुपये दवाइयों के, अठारह हजार रुपये। उसके बाद जितनी अपनी बहनें हैं, अठारह साल से ऊपर की बहनें हैं, कॉलेज जाती हैं, उनकी पढ़ाई रुक जाती है, पैसे नहीं होते बाप के पास। मैं बहुत सारी ऐसी बच्चियों को जानता हूं जो घर में बैठ जाती हैं क्योंकि पिताजी के पास पैसे नहीं हैं। अठारह साल से ऊपर की हर बेटी के हाथ में हर महीने उसके अकाउंट में हजार हजार रुपए डालेंगे। हर माँ के अकाउंट में अठारह साल से ऊपर की जितनी भी महिलाएं हैं, हर एक के अकाउंट में हजार हजार रुपए डालेंगे। और अगर एक घर में तीन महिलाएं हैं, माँ है या सास है, एक बहू है, एक बेटी है, तो हजार हजार तीनों को अलग अलग मिलेंगे, तीनों के अकाउंट में हजार हजार रुपए अलग जाएंगे, तो तीन हजार रुपये महीना ये हो गया। कितने हो गए? इक्कीस हजार रुपये। और अगर आपके घर में कोई बेरोजगार बच्चा है, उसके रोजगार का भी इंतजाम मैं करूंगा। दिल्ली में पिछले पांच साल में मैंने बारह लाख बच्चों के लिए रोजगार का इंतजाम किया, बारह लाख बच्चों को। भगवंत मान जा साहब ने पिछले छह महीने में बीस हजार नई सरकारी नौकरियां निकाली हैं। आपके बच्चों के लिए भी रोजगार का इंतजाम करूंगा और जब तक रोजगार नहीं मिलता तब तक हर महीने उसको तीन हजार रुपये महीना बेरोजगारी भत्ता मिलेगा।
अगर आपके घर में दो बेरोजगार हैं तो छह हजार रुपये हो गए, तो सत्ताईस हजार रुपये महीने का फायदा होगा आम आदमी पार्टी की सरकार से। सही है कि नहीं है? गलत तो नहीं बोल रहा? सारा हिसाब किताब करके दिखा दिया। मैं अभी सुन रहा था, थोड़े दिन पहले प्रधानमंत्री जी आए थे गुजरात, तीस हजार करोड़ का पैकेज दे के गए। सुना आप लोगों ने? टीवी में देखा होगा, अखबारों में सुना था आप लोगों ने? तीस हजार करोड़ का पैकेज दिया उन्होंने गुजरात को, तीस हजार करोड़ का। ठेकेदार बड़े खुश हो गए, मंत्रियों की भी चमक आ गई। मंत्री बोले ये तो ऐश हो गई, तीस हजार करोड़ और मिलेंगे लूटने के लिए। ठेकेदार बोले तीस हजार करोड़ और मिलेंगे लूटने के लिए। आपको क्या मिलेगा उस तीस हजार करोड़ में से? ठन ठन गोपाल, आपको तो कुछ नहीं मिला। अरे तीस हजार करोड़ तो मंत्री खा जाएंगे, ठेकेदार खा जाएंगे, जनता को तो कुछ नहीं मिला। जनता तो यूं देखती रह गई। मैं आपको तीस हजार करोड़ का पैकेज नहीं दे सकता, लेकिन अभी अभी मैंने बताया कि मेरी सरकार बनवा दो, हर परिवार को महीने के तीस तीस हजार रुपए का फायदा करा दूंगा मैं। अगले साल अयोध्या में राम मंदिर बनके तैयार हो जाएगा, भगवान श्री राम का, राम लल्ला जी का मंदिर बनके तैयार हो जाएगा। सबकी इच्छा है कि राम मंदिर का दर्शन करके आए। कौन कौन जाना चाहता है राम मंदिर के दर्शन करने के लिए? सब लोग जाना चाहते हैं, लेकिन पैसे नहीं हैं और पूरे परिवार को लेके जाएंगे तो बहुत पैसे लगते हैं। दिल्ली में मैंने स्पेशल ट्रेन चला दी, दिल्ली वालों को स्पेशल ट्रेन से मैं अयोध्या जी के दर्शन करा के लाता हूं। आना जाना, खाना पीना, रहना सब मुफ्त। आपको भी एक एक गुजराती को मैं, गुजरात के एक एक आदमी को रामलला के दर्शन करा के लाऊंगा, मुफ्त में दर्शन करा के लाऊंगा। मेरे को राजनीति करनी नहीं आती, मेरे को पॉलिटिक्स करनी नहीं आती, मैं पॉलिटिशियन नहीं हूं, मैं पढ़ा लिखा आदमी हूं, ईमानदार आदमी हूं, देशभक्त आदमी हूं। मेरे को गुंडागर्दी नहीं करनी आती, मेरे को भ्रष्टाचार नहीं करना आता, मेरे को गाली गलौज नहीं करनी आती, मेरे को इनकी तरह लफंगई नहीं करनी आती। मेरे को स्कूल बनाने आते हैं, मेरे को अस्पताल बनाने आते हैं। अगर आपको राजनीति करनी है तो उनको वोट दे देना, अगर आपको गुंडागर्दी चाहिए तो उनके पास चले जाना, अगर आपको लफंगई चाहिए, गाली गलौज चाहिए, भ्रष्टाचार चाहिए, उनके पास चले जाना। अगर आपको अपने बच्चों के लिए स्कूल बनवाने हैं तो मेरे पास आ जाना, मैं स्कूल बनवा दूंगा। अगर आपको अस्पताल बनवाने हैं, मोहल्ला क्लिनिक बनवाने हैं, मेरे पास आ जाना, मैं आपके लिए अस्पताल बनवा दूंगा, आपका इलाज करा दूंगा। अगर आपको बिजली चाहिए मेरे पास आ जाना, इंजीनियर हूं मैं। सड़कें बनवानी हो, सड़कें बनानी आती है मेरे को, इंजीनियर हूं मैं।
वो सारे काम मैं कर दूंगा। लफंगा ही चाहिए तो उनके पास चले जाओ, मेरे को लफंगा ही करनी नहीं आती, मेरे को नफरत है गुंडागर्दी से। ये मेरे को खूब गालियां देते हैं, खूब गालियां देते हैं, कहते हैं Kejriwal free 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 क्यों दे रहा है सब कुछ। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, इस देश में अगर कोई बच्चा पैदा हो, उस बच्चे को फ्री में शिक्षा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए? इस देश के अंदर कोई भी इंसान पैदा हो, भारत का नागरिक, उसका अच्छा इलाज फ्री में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? मैं कहता हूं मैं स्कूल बनवाऊंगा, कहते नहीं नहीं स्कूल नहीं बनवाने, Kejriwal स्कूल बनवा देगा तो लूटने के लिए पैसा नहीं बचेगा। मैं कहता हूं मैं अस्पताल बनवाऊंगा, कहते नहीं नहीं अस्पताल नहीं बनेंगे, अस्पताल बनवा दिए तो लूटने के लिए पैसा नहीं बचे। इनको लूटने के लिए पैसा चाहिए, इसलिए कहते हैं फ्री नहीं होगा, फ्री नहीं होगा, फ्री नहीं होगा। ये इसलिए फ्री का विरोध करते हैं, इनको लगता है Kejriwal ने फ्री में बिजली दे दी तो लूटने को पैसा नहीं बचेगा, Kejriwal ने इतने अस्पताल बना दिए तो लूटने को पैसा नहीं बचेगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपने मेरे को अपने परिवार का हिस्सा माना है, मैं आपका भाई हूं, मैं आपका बेटा हूं। अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए मैं आपसे पैसे मांगूंगा? आपके घर के लोगों का इलाज कराने के लिए मैं आपसे पैसे मांगूंगा? मैंने कोई दुकान थोड़ी खोल रखी है, दुकान तो इन्होंने खोल रखी है भाजपा और CONGRESS वालों ने। बच्चों को पढ़ाने के पैसे लेते हैं, इलाज करने के पैसे लेते हैं, बिजली के पैसे लेते हैं, सड़क बनाने के, हर चीज के पैसे लेते हैं। आजकल तो एमएलए बेचने और खरीदने के भी पैसे लेते हैं। मैंने दुकान नहीं खोल रखी, मैंने आपके साथ रिश्ता बनाया है। और ये दोनों मिले हुए हैं, CONGRESS और भाजपा दोनों मिले हुए हैं, दोनों के अंदर इल्लू इल्लू चल रहा है, I love you, दोनों में इल्लू इल्लू चल रहा है, दोनों मिलके गालियां देते हैं मेरे को। Kejriwal राक्षस है, Kejriwal ठग है, Kejriwal महाठग है, Kejriwal आतंकवादी है। मैंने अभी थोड़े दिन पहले, दो चार दिन पहले मैंने बोला, मैंने कहा कि भारत के नोट के ऊपर 2000 का नोट है, 500 का नोट है, उस पे गणेश जी और लक्ष्मी जी की तस्वीर होनी चाहिए। होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? गणेश जी की और लक्ष्मी जी की तस्वीर होनी चाहिए। बताओ मैंने क्या गलत बोला? अगर गणेश जी और लक्ष्मी जी की तस्वीर होगी तो पूरे देश को आशीर्वाद मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मैं ये नहीं कह रहा कि केवल तस्वीर लगा देने से देश तरक्की करेगा, मैं मेहनत भी करेंगे, मेहनत करेंगे, अच्छी नीतियां बनाएंगे, लेकिन जितनी मर्जी मेहनत कर लो, जब तक ऊपर वाले का आशीर्वाद नहीं हो मेहनत फल नहीं देती, है कि नहीं है? मेहनत तभी फल देती है जब मेहनत के साथ साथ ऊपर वाले का आशीर्वाद भी होना चाहिए। तो मैंने कहा नोट के ऊपर गणेश जी और लक्ष्मी जी की तस्वीर होनी चाहिए। इतनी गालियां दी इन्होंने मेरे को, इतनी गालियां दी मेरे को। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, ये सारे मिलके आपके भाई को, आपके बेटे को गालियां दे रहे हैं, आप बर्दाश्त करोगे? इस बार बदला लेना, जिस दिन वोट देने का टाइम आएगा, झाड़ू का बटन इतनी बार दबाना, बदला लेना। आपके भाई को गालियां दे रहे हैं, आपके बेटे को गालियां दे रहे हैं। अभी मैं आ रहा था रास्ते में, अभी जैसे गोपाल भाई ने बताया, 15-20 लड़के सड़क के किनारे खड़े थे, मेरे को देखते ही चिल्लाने लगे, modi modi modi. मैं उन सभी बच्चों को कहना चाहता हूं, वो भी मेरे भाई हैं, मैं उनको अपना भाई मानता हूं, मेरे मन में कोई बैर नहीं है उनके खिलाफ। आप जिसके मर्जी नारे लगाओ, आप जिस मर्जी पार्टी को वोट दो, आपके बच्चों के लिए स्कूल मैं बनवाऊंगा, आपके घर में कोई बीमार होगा उसका इलाज भी मैं कराऊंगा, आपको जिसको मर्जी वोट दो, मुझे पूरा यकीन है एक दिन मैं आपका दिल जीतूंगा और आपको अपनी पार्टी में शामिल कराऊंगा। किसी के खिलाफ नहीं हूं मैं। कोई CONGRESS को वोट देगा उसके भी बच्चों के लिए स्कूल बनाएंगे, कोई BJP को वोट देगा उसके लिए भी बच्चों के लिए स्कूल बनवाएंगे, कोई हमें काले झंडे दिखाएगा उसके घर के बीमार होने पे हम इलाज कराएंगे उसका। हमें किसी का विरोध नहीं है। ये लोग कहते हैं डबल इंजन की सरकार। डबल इंजन की क्यों जरूरत पड़ी? एक इंजन खराब हो गया, दूसरा इंजन पुराना हो गया, अब डबल इंजन की सरकार नहीं चाहिए, अब नया इंजन चाहिए। फन्ने का इंजीनियर आ गया मार्केट में, नया इंजीनियर इंजन आ गया मार्केट में, आम आदमी पार्टी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी, इक्कीसवीं सदी का इंजन, फट फन्ने खां फर्राटे से चलता है। नई राजनीति, नए चेहरे। इस बार सारे जने मिलके आम आदमी पार्टी को वोट दो। और मैं कई BJP वालों से मिलता हूं, BJP वाले भी परेशान हैं BJP से, कहते हैं इतना अहंकार हो गया इन लोगों में। बोले जी कोरोना हुआ, हमने अपने नेताओं को फोन किया, किसी ने फोन नहीं उठाया हम लोगों का। जिल्लत करते हैं हमें, बेइज्जती करते हैं, हमारे अपमान करते हैं BJP वाले, BJP BJP वालों का। मैं उन सबसे, वो सारे कह रहे हैं इस बार सारे फूके बैठे हैं, सारे नाराज बैठे हैं BJP वाले, जितने पन्ना प्रमुख हैं, जितने इनके सारे नेता नाराज बैठे हैं, सारे कह रहे हैं जी एक बार तो हरा दो इनको सबको, इनका एक बार तो घमंड तोड़ो। मैंने कहा पार्टी में आ जाओ, बोले सर पार्टी में नहीं आ सकते, ये हमारा धंधा बंद करा देंगे, बहुत डराते हैं ये। तो मैं सारे BJP वालों को कहना चाहता हूं, पार्टी में आने की जरूरत नहीं है हमारी, BJP में ही रहो, लेकिन अंदर खाने सारे जने इस बार BJP को हराने के लिए काम करो।
आज यहाँ जितने लोग आए हैं, आप लोगों से मेरे को दो वादे चाहिए। जैसा मैंने कहा नब्बे बानवे सीट आ रही है, लेकिन एक बार जोर का धक्का लगाना पड़ेगा। तो दो काम मैं आपके जिम्मे छोड़ रहा हूं। एक, यहां से बाहर निकलोगे सब लोग अपना अपना फोन निकाल लेना। फोन निकाल के जितने भी आपके फोन में कांटेक्ट हैं, दोस्त हैं, यार हैं, रिश्तेदार हैं, सब लोगों को मैसेज भेजना कि भाई इस बार मैं झाड़ू पे वोट दे रहा हूं, गुजरात की तरक्की के लिए तू भी एक बार झाड़ू पे वोट दे दे। भेजोगे सबको मैसेज? पक्की बात, प्रॉमिस? हाथ खड़ा करके बताओ कौन कौन मैसेज भेज। यहां से बाहर निकलने के बाद वचन दो, अपने अपना फोन निकाल के मैसेज दोगे कि मैं इस बार आम आदमी पार्टी को वोट दे रहा हूं, तुम भी आम आदमी पार्टी को वोट दो, सबको मैसेज देना। दूसरा, अपने अपने गांव में जाओगे, अपनी अपनी गली में जाओगे, एक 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 घर में जाना, पड़ोस में जाना, गली में जाना, गांव में जाना, और कम से कम एक एक आदमी सौ सौ वोट तैयार करेगा। करेंगे कि नहीं करेंगे? दोस्तों, पूरे
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।